सत्ते समचार, निस्वक समचार समाज बदलनी हामडो अभ्यान नमस्कार, यो हो टैम समचार, माचान शुरुगरो उपचार, समन्धी समचार बाटा जनकपुर का डाक्टर सहित को टोली औस्ती सहित पुगिर जाजर कोट का भुकंप प्रभावित हरु को उपचार गडिका छन नाक कान तता घाटी रोग विशी सग्यर डाक्टर सुन सिंग नितरतो को मेडिकल टीम ले जाजर कोट को नल गड नगरपाईलका को बिभिन वड़ामा भुकंप प्रभावित बिरामी हरुलाई स्वास्थे सेवा दे गहुन नाल गड़ा प्राथमिक उफचार केंद्र मैं पोगेर बिरामी को स्वास्थे जाज गरदे अस्ति समाग्री हस्तांत्रन गडिको डाक्टर सिंग ले बताई को बुकंप प्रभावित नल गड़ा पोगे का थे टोलीले राहत शरूप लगिको अवस्ति समाग्री मेडिकल टोलीली विरामी को जाच उपचार संगे नाल गड़ा प्राथमिक उपचार केंद्रलाई राहत अंत्रन गरिको हो त्यहां पोग्दा चिकीचा सिक्छा बिद्ध डाक्टर गोविन्द केसी समेथ टोली मा सामिल भाई भुकंप प्रभावित को जाच तता उपचार गड़े का थे आरती साहलाई न्याई दिलावना आम जनता पाटीको नित्रतोमा राष्टियमान वधिकार आयोगमा ग्यापन पत्रा बुझाएकुछा बिही बार आज पा उपा आदेक्छा तिलक थापाको नित्रतोमा पिदित परिवार शहित को टोलीले लडित पूरको हरी हर भवन इस्थित आयोगमा अदेक्छा तो बहादुर मगरलाई ग्यापन पत्रा बुझाएकुछुँछ एक सी 44 दिन देखी मायती घर मंडलामा संगर्शरत पिदित परिवार को माग प्रती एक बदता जनावदै आम जनता पाटिले मांग सम्मोदन गर्न पने सरकार को धाना कर्शन गराएकुछ गत्त जेट सात गते आपने घर जनाकपुर धाम नव थपा जोगमा 24 बर्शे आरती मिर्त वस्थामा फेला पड़ी कि थीन आरती रा मोती बाबु साह बीज 29 असार दुई हज्यार सथत्तर मा विबाह भाएकु थियो तर दाईजो को निहुमा पतीर सशुरा बाटा आरती ले धेरे यातना पाएकुरा मिर्तुको कारण पने यही भाएको माईती पस्च को दावी रह दै आएकुछ एता दोसीले करवाही को मांग गर दै आरती की आमा भोबा बहिनी लगाए चार महिना दे की काठ मांडो को माईती घर मंडला मा तहारना दिदै आएका छन बैतेसिक रोजगारी मा ठोगी गरेको आरोप मा एक जनालाई सिरहा प्रहरीले पकराओ गरेको छ पकराओ पर्णेमा लश्मिपूर पतारी गाउंपैर का वडा नमर तीन बसने पेतिस परसे साबीर मलंग रहेको जिला प्रहरीक कार्याले सिरहाले जनायको छ बैतेसिक रोजगारी ठोगी मुदामा बैतेसिक रोजगार विभाग बात पकराओ पुर्जी जारी भाय काले मलंग लाई गाउंघर मा लुकी छिपी हीड़ूर गरी रहेको अबस्थामा पकराओ गरेको प्रहरी परवक्ता प्रहरी नाय उप्रिक्षक रवींदर राज प पकराओ परेको मलंग लाई बैतेसिक रोजगार विभाग काचमांड़ पठावने तैयारी भाय रहेको जनाय गुछ प्राष्टा चार मुदामा दोसी ठरियेका सिचक लाई उपदान शहित सुविधा दियेको भंदै सात जनाविरुद्द मुदा दायर भाय कुछ अक्तियारली जिलाश्यक्शा कार्यालेका ततकालिन बिद्याले निरिच्छक ब्रीज कीसोर यादब नेपाल राष्टय प्राविका परधान अध्यापक धर्मिदर पर्शाद यादब रोजे थारु पर्शाद पुर्मी बारा का जिलाश सिच्चा अधिकारी तोला राम चेत्रिय सिक्षार निर्देशनाले का कानू निर्देशक दिनेश कुमार श्रेश्ट रसाखा अधिकरीत बेद परशाग पोडेल ब्रुद्धा प्रस्टाचार मुदा दायर करी को हो बारा को बैरनिया इस्थीत स्री राम प्रात्मिक बिद्याले का ततकालिन प्रधान ध्यापक्त ता नेपाल राष्टिय प्रात्मिक बिद्याले रोव वाही का पूर्व सिच्छक योगेंदर परशाद यादव दुईहजार थिहात्तर बैसाक सोल मा प्रस्टाचार मुदा म दोसिठर भ्यी का थि दोसिठर भ्यी रर बर्थ थिक्तमा पड़े का सिच्छक यादव लाए बिभिन शुपधार उपदान दिलाय को भनदय अक्तियाले उनिहरो विरुद्दब्राष्टाचार मुदा अक्तियाली मुदा दायर गरे को छो अक्तियारली स्विधा लिनी सिचक यादव रो स्विधा दिलाउन प्रयास करनी परधान ध्यापक तथा सिख्छा कर्याले का अधिकारी हरुमाथी मोदा चलाएक हो यादवले आफु कशूरदार भायको फाइल गायब बनाई राजी नामा दियर स्विधा लियेको अक्तियार को आरुप छाब काग जात गायब बनाई पची उनली एक लाख पाच हजार रुपया अक्ति रिक्त तलब लियेको अनि अवस्ति उप्चार बिरामी बिदार चाडपर्व खर समेत गरेर कुल सोल लाख बिरानवे हजार रुपया भुगता निलियेको अक्तियार को दावी छा पर्धान मंत्री पुष्प कमल्दाहाल पर चर्णली महिला बालबाली का जेश्ट नागरी का साथे सुथ केरी र गरब बतिलाई राहात बित्रनमा प्रात्मिक्ता दी को बतावनु भाई कुछ रुलपा जिला अस्पताल था वांको मोट रेवल पूल घाटन का लागी निपाल गंजबाच रुलपा प्रस्थान गर्निक्रामा पत्रकार संग कुरा प्रधान मंत्री पर्चन्ड ले सरकारली भुकम्प पिडित का लागी राहात बित्रनमा कुने कसर मांकी नराखे को समेद बतावनु भाईू रहात वेवस्थापन का लागिस सरकारली पहिलू प्रात्मिक्ता मा महिला बालबाली का जेश्ट नागरी का साथै शुत केरी र गर्पतिराई प्रात्मिक्ता मा राखे कुछ वहाली भन्नु भयो रहात वित्रन प्रात्मिक्ता का अधार मा भई रहे कुछ रुकुम पस्सी मा भुकम का कारंज्यान गुमाई का परिवार लाय आजदे की राहत रकं बित्रन गरी दैज सरकारली भुकंप मा परी ज्यान गुमाये का परिवार का लागी दुईलाक रुपया दिन घोसना गरे को थियू तेही रकम आजा देकी बित्रन गर्ने रुकुम पस्यम का सहायक प्रमखजिला अधिकारी प्रिवेश बढ़वाल ले जान कार दिन भैव महा कान सार आजा सानी भेरी गाउंपायल का बाटा रहात रकम बित्रन थालने जा शानी भेरी मा भुकंप मा परी 10 चनाले ज्यान गुमाये का थिये एसताई भोली आठ वीस कोट नगर पायल का मा रहात रकम बित्रन गर्ने छा आप 20 कोट मा बुकम्प का कारण ब्याली सना को ज्यान गय को थे। परेद पसिम रुको मा बाबन जना को ज्यान गय को थे। ये सैंजी बीच जाजर कोट मा भने नगद राहत बित्रन मा शमे लागनी भाई को थे। अचले राहत बीतरनमा द्यान केंदित भाहए काले नागद राहत बीतरनमा समिल लागने सहाईक्रमका जिला आधिकारी हरिश्चंद्र शारमाले बतान भैय। ज्यान गुमाये का कानुन नी हक वाला को पहिचान मिर्थु दर्ता प्रहडी मुचुल का लगायत पर किरिया पुरा गर्ना बाकी नहीं रहेकाले नगद रहात का लागी पिडितले अजाई केई समे कुर्णू परने महाको भानाई छा बुकमप प्रभावी चेत्रिमा रहात अभाव है कुछ बुकमप गय को एक हापता बिति सकता समेत धेरे जसो पिडितले रहात पाउना सके का चैनन। यसते प्रभावी चेत्रिमा भोली बर्षा रहेम पाद को समभावना रहेकाले चीसो बढ़ने हुदा पिडितले थरुलाई थप शमस्या पढ़ने भाहे कुछ देरे जसो भुकमप पिडित अहिले पनी खोला चेत्रिमा बस्ताई आये का चान। जस्तिगार्दा उनिहरू बिरायमी पर्ण था देका चान। हरेक सात बर्ष मा नवीकरन गर्ण पणे संधिकाई बेवस्था अंशार स्वत्ता नवीकरन भाहे कुछ शंधिशन सोधन द पुन्डव लोकन को विसे उठी रहे पनी यस पटक भाहेन तर बीच मा शन सोधन गर्ना सकिन चा वहाले भन भायो। हामी दोई देश का बानेजिय सह सचीव इस्तरिय बैठक को तयारी गईरी रहे का चां। तेसा बेला पनी यो विसे उठावना सकिन चा। नवीकरन हुनी संधी मा अगिलो पटक पनी खुने संसोधन भाहेको थीन तर ते वह बेला पनी बानिजिय संधी संसोधन बिने नवीकरन भाहेको भंदे आलो जना भाहेको थीू। नेपाल को सबई भंदा ठूलो बैदेशी की बेपार हुनी दीस भारत भहेकाले सबई भंदा बड़ी बेपार घटा पनी भारत संगी छा। तिस्तो बेपार घटा कम गरना का लागी बानीजिय संधी पुर्णा मुलोकन गरना आवस्यक रहेकाले लामो शम्मे देखी कुरा अठी रहेको थिऊ लामो शम्मे देखी यो संधी संशोधन द परिमार्जन नहुदा नेपाल ले बैदेशी की बेपार का छेत्रमा पिफिन ना समस्या महगनू परेको पुर्व बानीजिय संधी नभीकरन का लागी संधी अठार अठारा मा नेपाल प्रकिरिया सुर्णा अठी बैदेशी संधी नभीकरन नेपाल को खुलो असर देखी यो उलेख गरनू भायो भारतिय बस्तुले शुनिय भनसार पाइरन नेपाल बित्रिदार नेपाल को उत्पादने पर्तिसपर्धा गरन नसाके को पुर्व शर्चीप घिमिलेले पतम भायो आर्थिक संधार नेपाली हरुली यो बर्शा साथ दसमला पांच पर्तिसत महगो दसाई मनाये का छन नेपाल राष्ट्य बैंकले सार्वजनिक गरिको देश को बर्तमान आर्थिकता बित्य स्थिती पर्ति बेदन का आमसार असोज मा बार्शिक बिंदुगत उभोगता मुद्रा असभीती महगी साथ दसमला पा uncheck पर्तिसत थियो यो बर्स को दसाई पर्व असोज 28 गते देखी शुरू भाय को थियो भग्य समान खपत कार्थिक में भाय पनी आम नागरिकले अधिकान सकीन मेल असोज में गरी सके का थि केंद्रिय बैंका अनुशार असोज मां मर मसाला को मुल्य 37.3% सम्मा बढ़े को थियो बजार मां किन्दा पनी न भेटी को चीनी को मुल्य 38.22% सम्मा महगी को थियो एसे गरी चाडबार मां अत्यधिक खपत होने फलपुल को मुल्य मां 14.22 दुगध पदार्थ मां 11.22 में मुल्य ब्रेधी भाय को थियो बीप्रेशन रेमिट्यांस और परवाह मां उलेख्य ब्रेधी भाय को थियो नेपाल राष्ट्या बैंका अंसार श्रावन भादोर असोज मां रेमिट्यांस 3.22 परतिसतले बड़े र तीन खर्वा पे जटी अरब चोतिस क्रोण रुपे आप पोगी को थियो गायको आर्थिक बर्षको पहिलो तीन महिनामा रेमिट्यांस 16.28 परतिसतले बड़े को थियो गायको बर्षको यही अपधिमा श्रम शुक्रिती लिनी को संक्या 1.149.23 थियो एस्ते पुन श्रम शुक्रिती लिनी को संक्या 59.002.27 में छा गायको बर्षको यही अपधिमा श्रम शुक्रिती लिनी को संक्या 59.002.27 में छा केंद्रिया बईका अंसार असोज मसांसामा निपाल मां विदेशी मुद्रा को संचित 12.6 अरभ ते 30books करूर अमीर्की ड्लार प्रोगी हो सा असार मसांत को तोनामा विदेशा 1530 परतिस्तली बढ़िए लोकाता असार मसांतμा निपाल मां 11.220 अमीर्की ड्लार बड़ाबर व इसको बर्तमार आर्थिकता बित्य अवस्था प्रति बेदन शार्जनिक गरदे नेपाल डास्टे बेंकली चालू आर्थिक बर्षको तीन महिना मां तथ्यांक अंचार तीन महिना को अब्धी मां बिदेसी मुद्रा को संचित 15.3 परतिस्तली बढ़े को जानकार दीएक हो। बिदेसी मुद्रा संचित बढ़नू मां रेमिट्यांस अपरवाब देदीर आयात वकटाउती सुष्था भाहे को केंद्रिय बैंकली जनाएक हो। सर्युक्त राष्ट संको मानाबधिकार उच्चा युक्त ले गाजामा भाही रहेको द्वन्ध का कारण माप करनू होला। समूले गरीको अत्याचार रा बंधक लाई अजय आपनो कब्जामा राखी रहने कार्ययुद अपराद रहेको टिपनी गर्णों भाहेको। साथे पलेस्टाइनी लाई इस्राइल ले दियेको सामूहिक सजाई रा गईर सैनिक लाई तीनी हरुको यत थलो बाटा जबर्जस्ती गर्यों को निश्क असन पनी तेहीं बर्ग मापनी उहाको भनाई छा। गाजा स्ट्रिप मा भई रहेको आक्रमने मानव जीवन माथी र गईर सैनिक माथी अशाहे छती पुडियाएको राष्टे संग्य अधिकारी टिवर्क ले बताएका बीवी सीले जनाएको छा। युद मा संगलंगन पच हरुले पालना गर्नुपणे नियम हरु जेनेभा महा संद्गी मार अन्य अंत्राष्टिय कानुन तथा सह मती हरुमा उलेख गरे गाचान। युद अपराद को वेपार मा सेना ले जाना जन गईर सहिनिक लाई आक्रमन गर्न नपाइनीर गहाईती हरुको हेर बिचार गर्नुपणे संगै गहाईती सहिनिक हरुको समेत युद बंदी का रुपमा छुटे अधिकार हरुनुपणे लगायत बेवस्था छन। युद मा कसेलाई बंदक बनाऊना पाइदाईनर तेसलाई पने युद अपराद माने छुट निनर लेंड्सको हेग मा रहेको अंतरास्टिय फोजदारे न्यालेको इस्थापना युद अपराद रा मानव मानात्ता बिरोधी अपराद का घटना हरुको अनुशन धान गर का लागी गरी को हो खेल कुछ समचार हंकोग मा हुनी चार दिस सम्मीलित महिला टी 20 सिंखला को लागी नेपाल की केट संग क्यानले इंदु बरमालाई कपतान को जिमे बाडी दी कुछ इसते बिंदु रावल उपकपतान बने की छिन इसगी टोली को कपतान रहेकी रूबिना छेत्री र उपकपतान सीताराना मगर पने टोली मा सदस्य चन तर कपतान र उपकपतान परिवरतन गरी को क्यालने जनाए कुछ इसते कंचंस्रेश्ट सोमू बिस्ट र सोनी पार खिलने पहिलो पटक सीनिय टोली बार्ट खेल देछन श्रिंखलामा नेपाल संग तान्जान या जापान र हंकंग ले खेलने छन नेपाले कार्दिक 29 गते तान्जान या शंग खेले र ट्रती युगता को शुरुवात गरने छ हस अईडियो को लागी टाइम्स मचार एतीने हिल्दी गरन होला टाइम्स टेलिवीजान माचारने विदा चाहां छो नमस्कार